चारली चैपलीन यानी सर चाल्स इस्पेंसर चैपलीन दुनिया को हसानी की कला से वाकिप कराने वाले एक अच्छे अभीनेता के सांस साथ बेहतरिन फिल्म निर्माता और संगित कार भी थे इनका जन्ब 16 अप्रेल 1889 में वालवर्थ लंदन में हुआ था चारली को मुख फिल्म साइलेंट फिल्म के युग में परसिध्धी मिलनी सुरू हुई सबको हसाने वाले चारली का जीवन खुद दुख से भरा हुआ था लेकिन उन्होंने जीवन को एक अच्छे अफसर की तरह इस्तमाल किया और वेर्थ नहीं जाने दिया दुनिया में हर इंसान को उनकी कही गई बातों से पिरना लेनी चाहिए और निरंतन चलने वाली जीवन को कितनी भी कठी नाईयों से वेर्थ नहीं जाने देना चाहिए उन्होंने एक बार कहा था हाज से टॉनिक है, रहात है, दर्द रोकनी की दवा है वो कहते थे कि मन से डर निकाल दे तो जिन्दीगी खोपसूरत हो जाएगी उन्होंने कहा थे कि जीवन के सुरुवाती दौर में मेरी दुनिया सिर्फ दो ही लोग थे एक थी मेरी मा और दूसरे बड़े भाई हमारा समय बुरा चल रहा था क्यूंकि हम गिरजा घरों की किरपा पर पल रहे थे सो की टिक्टो की बदोलत जैसे तैसे जिन्दीगी काटने पर मजबूर थे सिड्नी इसकूल के दौरान समय निकाल कर मैं अगबार बेचा करता था और बेसक इससे हमारी जरुवते पूरी नहीं होती थी जिवन में जिस सबसे बुरी चीज की कलपना मैं कर सकता हूँ वो ऐसो अराम की लथ है मा हाना ने सिखा है कि पैसे नहीं होने पर कैसे मनोरंजन किया जा सकता है मा खिरकी पर बैठ जाती और सरगों पर गुजरने वाले लोगों को देखती और इसके आधार पर उनके चरीतरे रंग रूप और आचरन का अनुमान लगाती उन पर कहानिया सुनाती, कभी कभी उनकी नकल करके भी दिखाती मैंने अपनी मा की इस कुसलता को आत्म साथ कर लिया था मेरी मा की यही पर्थिवा और उनकी सुनाई कहानिया थी जिनके कारण मैं दुनिया को आगे हसा पाया मेरा मानना है कि जिन्दिगी खुपसूरत हो सकती है अगर आप इससे डरे नहीं जरूरत है तो सिर्फ सहस और कलपना की और बहुत थोरे से पैसो की उन्होंने कहा था कि अगर आप नीचे देखेंगे तो कभी भी इंद्र धनुस नहीं देख पाएंगे इस मकार दुनिया में कुछ भी इस्थाई नहीं है यहां तक कि हमारी परिशानिया भी नहीं ऐसे ही वीडियो के लिए आप हमारा चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब कर सकते